गुड आप्टरनुम बच्चों आज हम नया टॉपिक शीखेंगे इविन और ओर्ड नम्बर्स कर even और ओर्ड नम्बर्स क्या होते हैं even नम्बर्स वो नम्बर्स होते हैं जिनको अगर हम pair में यानि कि दोदो के pair में divide करेंगे तो उसमें last में कुछ भी नहीं बचेगा और odd numbers वे number होते है जिन को अगर हम divide करेंगे तो उनके last में एक अकेला बच जाएगा तो यह देखते है कि even और odd numbers कैसे निकालते हैं even और odd numbers निकालने के दो तरीके होते हैं तो पहला करीका देखते हैं जैसा कि मैंने यह नंबर लिखा है 367 तो even odd निकालने के लिए हमें किसी भी नंबर के last digit को देखना होता है तो last digit जो होता है उसी के according अगर हम यहाँ पे dots बना दें जैसा कि यहाँ पे 7 है तो मैंने यहाँ पे 7 dots बना दी है अब इनको हम pair में divide करेंगे दो-दो के pair बनाएंगे अगर अकेला बच गया कोई digit कोई dot तो यह number हो गया हमारा odd अगर यह से कि यह dot इसमें अकेला बच गया तो यह number हो गया हमारा odd अब दूसरा number देखते है 298 इसमें last digit है हमारी 8 तो मैंने अगर यहाँ पे 8 dots बना दिये गए तो यह होता है हमारा even number लेकिन यह method जो है थोड़ा time consuming और थोड़ा लंबा हो जाता है इसलिए हम दूसरे method को follow करेंगे जो है यह even number के last में यह digits आती है 0,2,4,6,8 और odd number के last में digits आती है 1,3,5,7,9 तो यह चीज़ बस हमको याद रखनी है कि even जो number होते हैं उनके last digit में 0,2,4,6 और 8 आता है और odd number के last में digits आती है 1,3,5,7,9 यह method बहुत easy होता है क्योंकि इसमें हमको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता मतलब ज़्यादा time consuming और landy नहीं होता तो चलिए अब देखते हैं next number है हमारा 133 तो 133 के last में आ रहा है 3 तो 3 हमारा odd digit की list में है तो यह number हमारा हो गया odd बस हमें इसमें और कुछ नहीं करना next हमारा number है 724 तो इसके last में आ रहा है 4 4 जो है हमारा even number के list में है तो यह हो गया हमारा even number अब देखते हैं आगे का 482 इसके last में आ रहा है 2 चलिए अब सोचके बताइए even में आएगा की odd में आएगा even में हमारी list में होते हैं 0, 2, 4, 6, 8 तो 2 आ रहा है तो यह हो गया हमारा even number और odd number नहीं होगा क्योंकि यह हमारा even number की list में आता है और जो next number हमारा है 345 इसके last में आ रहा है 5 तो 5 हमारा कौन सी list में आता है odd की list में बस आपको list याद होनी चाहिए जिसमें 55 numbers है वो भी single digit के तो आप even odd बहुत easily solve कर लेंगे numbers चाहे कितना भी बड़ा हो अब यह हमारा number है 861 इसके last में 1 आ रहा है तो 1 किस कौन सी list में आता है odd की list में आता है अब next है हमारा 349 इसके last में है 9 तो 9 हमारा कौन सी list में आता है चलिए देखते हैं फिर से 9 हमारा आता है odd की list में तो हमें यहाँ पर क्या लिख देना है odd यह number जो है वो हमारा कौन सा है odd number है अब next है हमारा 760 जीरो जीरो हमारा कौन सी list में आता है जीरो आता है हमारा even की list में तो यह हो गया हमारा even number और लास्ट नंबर है हमारा 686, यह हमारा है 6, जो 6 हमारा कौन जी लिस्ट में आता है, 6 आता है हमारा even की लिस्ट में, तो यह भी नंबर जो हो गया, पूरा हमारा even, हमें के वे लाक डिजित देखकर ही समझ में आ जाता है, कि जो पूरा number है, वो even है कि odd है, चलिए list को दुबारा से देखते हैं, even number के list में आते हैं, 0, 2, 4, 6, 8, मेरे संग दुबारा repeat कर लिए, even number के list में आते हैं, 0, 2, 4, 6, 8, और odd number के list में आते हैं, 1, 3, 5, 7, 9, even में 0, 2, 4, 6, 8, और odd में 1, 3, 5, 7, 9, ये method जो होता है, मैंने पहले बताया था, बहुत lengthy और time consuming होता है, पहले हमें dot बनाने हैं, फिर pair बनाना है, remainder बचेगा, तो उससे अच्छा है, हमने ये list याद कर ली, और हम बहुत जल्दी से इस list की मदद से, अपने जो है even odd निकाल सकते कर दो ह oportun किन में शड़ल जुरा वां जो होता है, जो होता है, बहुत को है विर से पया है, कि को हम जोन जा है, पो दो है याया है, उद में डित बहुत से घ्टार Digital साथ कर दो झाले हैं, झाल झाल